जनरल विपिन रावत इंडियन मिलेटरी फोर्स के एक ऐसा नाम जिसे आने वाली इंडियन फोर्स के आर्मी के जवान शायद कभी भुला नहीं पाएंगे 16 मार्च 1958 से लेकर उन्होंने दिसंबर 2021 में हेलिकॉप्टर क्रेश में उनके मृत्यू तक इंडियन आर्मी को उन्होंने सर्व किया हुआ था जनरल विपिन रावत फोर स्टार जनरल थी और डिफेंस स्टाफ के पहले चीफ थे वो जनरल विपिन रावत स्टाफ कमिटी के चीफ के 57 में चेर्मेन रह चुके है और आर्मी स्टाफ के 26 में चीफ रह चुके है जनरल विपिन रावत 16 मार्च 1958 को इंडियन आर्मी के लेटरेंट जनरल लक्षमन सिंग के घर पौरी में पैदा हुए जनरल विपिन रावत ने इंडियन मिलिटरी अकेडमी और नेशनल डिफेंस अकेडमी से अपनी ग्रेजुईशन की थी जहां पर उन्हें Sword of Honor के किताब से नवाजा भी गया था इसके अलावा जनरल विपिन रावत ने अपनी पढ़ाई इलेवन्थ गोर्खा राइफल्स के 5 बटालियन जिसमें की उनके पिताश्री भी थे उसी से उनकी करियर की सुरवात हुई थी 1987 में सुंदोरान वैली में चीनी और भारती सिना में एक जड़प होगी जिसके बाद जनरल विपिन रावत को उनकी बटालियन के साथ चाइनीज पीपल्स लिवरेशन आरमी के अगेंस वहाँ पर डिप्लोई किया गया था वहाँ पर जनरल विपिन रावत को इसलिए डिप्लोई किया गया था क्योंकि उन्हें उससे पहले दस साल तक भारत की उचाई वाले सीमाओं पर इंडियन आरमी को सर्व करने का एक्सपिरेंस प्राप्ता और वह अपने इस एक्सपिरेंस के तहत अपने इस काम में पूरी जैसे सिच्विशन में भी इंडियन आर्मी की बटालियन को लीड किया हुआ था उसके बाद उन्होंने डिफेंस सर्विस स्टाफ कॉलेज वेलिंग्टन से पोर्स किया और जिसके बाद आर्मी हेड़़टर के मिलिटरी ऑपरेशन डिरेक्टरेट में उन्हें जनरल स्टा सेवा मेडल से भी सम्मानित किया था 26 जनवरी 2005 को जनरल विपन रावत को अपने कर्तवी के प्रती उनके समर्पन को देखते वे उन्हें सेना मेडल से भी सम्मानित किया था इसके बाद उन्हें प्रमोट करके ब्रिगेडियर बना दिया जिसके तहत उन्होंने सोपोर में स जिसका नाम था United Nations Organization Stabilization Mission in Democratic Republic of Congo और इसको एक और वर्ड जो की shortcut है इसका उससे भी जाना जाता था वो था MONUSCO UN के इस मिशन में इंडिया, पांगलादेश, चाइना, पाकिस्तान, रस्या, उजबेकिस्तान, कजाकिस्तान, साउधी अरइबिया समेच 49 कंट्री सामेच उस टाइम पे जनरल विपेन रावत ब्रिगेडियर के पतपरतेना थे और उनको उनकी बटालियन के साथ कोंगो में उसकी सेना का साथ देने के लिए भीज़ा गया था जिसके बाद विपेन रावत को दो बार फोर्स कमांडर्स कमेंडेशन से सम्मानित भी किया गया था विपेन रावत एज़ जनरल ओफिसर मेजर जनरल बनने के बाद रावत ने उरी के 19th इंफरामेटरी डिविजनल का कारेभार भी समाला था जिसके लिए उन्हें 26 जनवरी 2013 को अती विशिस्ट सेवा मिडल से भी सम्मानित किया गया था 2015 में अनमार स्ट्राइप्स इस टाइम तक विपेन रावत को प्रमोट करके लेफटरेंज जनरल बनाकर थर्ड कॉप्स का जनरल आफिसर कमांडिंग बनाया गया था जिसके हेड़कॉर्टर दीमापूर है जून 2015 में युनाइटेड लिबरेशन फ्रेंट ओफ वेस्टर्न साउथ इस्ट एसिया के मिलिटेंस ने धोखें से अमला करके 18 आर्मी के जवानों को मार गिराया था जिसका जवाब इंडियन आर्मी के पैरशुट रेजिमेंट के 21 बटालियन ने दिया था जो उस टाइम पे दीमापूर के थर्ड कॉप्स के अंडर ही आता था महारास्ट गोवा और गुजरात का जनरल ओफिसर कमांडिंग बना दिया गया और थोड़े ही टाइम बाद एक जनवरी 2016 को विपिन रावत जी को इस पद से हटा कर साउधन कमांड का ओफिसर कमांडिंगी चीफ बना दिया गया था और फिर इस पद पर महज 8 महने की स्रेवा देने के बाद उन्हें 1 सप्टेमबर 2016 को इंडियन आर्मी का वाइस चीफ गोसित कर दिया गया था इस पद पर 3 महने तक काम करने के बाद 17 दिसमबर 2016 को इंडियन गवर्मेंट ने विपिन रावत जी के नाम को 27 आर्मी चीफ के लिए अनौंस कर दिया था लेकिन इन सब कॉंटरवर्सी के बावजूद 31 दिसमबर 2016 को विपिन रावत ने आर्मी चीफ का कारेभार समाल लिया था सैंबानिक्सो और सुहाद के बाद थल सेना के अध्यक्ष बनने वाले गोर्खा रेजिमेंट से तीसरे ओफिसर थे विपिन रावत आर्मी चीफ बनने के बाद 2017 सलेकर 2019 के बीच विपिन रावत ने कई पडोसी देशों का बाइलेटरल दोरा भी किया था जिसमें वियतनाम, यूएस, रस्या, यूक्रेन, नेपाल, भूटान जैसे कई सारी कंट्रीज सामिल हैं जनवरी 2020 में विपिन रावत को इंडियन आर्म फोसेस के डिफेंस स्टाफ का चीफ बनाएगा ये इंडियन आर्म फोसेस के डिफेंस स्टाफ के पहले चीफ थे और 2021 में अपने मृत्यू तक इस पद पर वो बरकरार थे आर दिसम्बर 2021 को विपिन रावत अपनी पतनी के साथ इंडियन आर्मी के MI-17 हेलिकॉप्टर से डिफेंस सर्विस स्टाफ कॉलेज में एक लेक्चर देने जा रहे थे अनफोर्चनेटली वो हेलिकॉप्टर क्रेश हो गया था जिसमें उसमें सवार सभी 14 लोगों की मृत्यू हो गई थी जनरेर्विपिन रावत जुनूस ने आपने पूरे जीवन को इंडियन आर्मी को समरपित कर दिया आप लोगों को उनके बारे में जानकर कैसा लगा हमें कमेंट करके जखुरूर बताएं और विपिन रावत के सम्मान में कमेंट में जय हिंद ज़रूर helicopter मिलते हैं अगली